हेलो स्टूडेंट, मैं सौरभ कोहली आपका हार्दिक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? I hope आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं यही आशा करता हूं आप स्वस्थ रहें, अच्छे रहें। बच्चों, आज मैं आपसे चर्चा करूंगा हिंदी वर्कशीट की। वर्कशीट नंबर है 101, डेट है 2 मार्च 2022। हिंदी की कृतिका साना साना हाथ जोड़ी। इस इकाई को शुरू करने से पहले जो कोई भी हमारे चैनल के साथ नया जुड़ा हो, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल वाले बटन को जरूर प्रेस कर दे ताकि सारी नोटिफिकेशन उस तक जरूर मिल सके। चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। प्यारे बच्चों, आज हम मधु कांकरिया जी के द्वारा रचित साना साना हाथ जोड़ी यात्रा वृत्तांत पाठ के अगले अंश का अध्ययन करेंगे। जैसा कि आप जान चुके हैं कि साना साना हाथ जोड़ी एक यात्रा वृत्तांत है जिसमें लेखिका ने अपनी सिक्किम और वहाँ की राजधानी गंगटोक, जिसको पहले नाम था गैंगटॉक, की यात्रा, वहाँ की प्राकृतिक सुंदरता और सामान्य जीवन एवं कुछ विशेषताओं के बारे में लिखा है। अब हम आगे पढ़ेंगे। साना साना हाथ जोड़ी धीरे धीरे एक उजास उस शून्य से फूटने लगा, एक प्रार्थना होठों को छूने लगी। साना साना हाथ जोड़ी गर्दुहु प्रार्थना, मतलब धीरे धीरे एक शून्य से अंत तक फूटने लगा, एक प्रार्थना होठों को छूने लगी। साना साना हाथ जोड़ी। हरमो जीवन तिमरो कोसेली, छोटे छोटे हाथ जोड़कर प्रार्थना कर रही हूँ कि मेरा सारा जीवन अच्छाइयों को समर्पित हो। बच्चों, अपना सारा जीवन आप अच्छाई में निकालें, अच्छे कर्म करें और अच्छाई के साथ जीवन जिएं। आज सुबह की प्रार्थना है कि ये बोल मैंने एक नेपाली युवती से सीखे थे। किससे? नेपाली युवती से। ये बता रही हैं। आज हमें युमथांग के लिए निकल पड़ना था। युमथांग जगह का नाम है बच्चों। युमथांग के लिए निकल पड़ना था, पर आंख खुलते ही मैं बालकनी की तरफ भागी। वहां के लोगों ने बताया था कि यदि मौसम साफ हो तो बालकनी से भी कंचनजंगा दिखाई देती है। हिमालय की तीसरी सबसे बड़ी चोटी कंचनजंगा पर मौसम अच्छा होने के बावजूद आसमान हल्के हल्के बादलों से ढका था। पिछले वर्ष की तरह ही इस बार भी बादलों की कपाट ठाकुर जी के कपाट की तरह ही बंद ही रही। ठाकुर जी की कपाट यानी कि वृंदावन की बात हो रही है, जो कि कुछ समय के लिए कपाट खुलता है और दिन में और फिर बंद रहता है। कंचनजंगा ने दिखानी थी।
जो ना दिखी, पर सामने ही रकम रकम के रंग बिरंगे इतने सारे फूल दिखाई पड़े कि लगा फूलों के बाग में आ गई हूँ। मतलब कंचनजंगा तो दिखा नहीं, लेकिन फूल इतने अच्छे अच्छे दिखाई दिए कि ऐसा लगा फूलों के बाग में मैं आ गई हूँ। अब इससे संबंधित हम प्रश्न और उत्तरों की बात करेंगे। उपयुक्त अनुच्छेद के आधार पर नीचे दिए गए निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। प्रश्न एक, लेखिका मधु कांकरिया ने प्रार्थना के बोल किससे सीखे थे? बच्चों अभी हमने ही पढ़ा था, उसने यह बोल किससे सीखे थे? एक नेपाली युवती से सीखे थे। प्रार्थना के ये बोल नेपाली युवती से सीखे थे। आंसर वन। दूसरे की बात करें, लेखिका को कंचनजंगा के दर्शन क्यों नहीं हो पाए थे? हमने अभी पढ़ा था, कंचनजंगा के दर्शन इसलिए नहीं हो पाए, मौसम साफ नहीं था बालकनी में, इसलिए। हिमालय की तीसरी सबसे बड़ी चोटी है, पर मौसम अच्छा होने के बावजूद आसमान में हल्के हल्के बादल से ढका हुआ था, मौसम साफ नहीं था। बादलों के कपाटों की तुलना लेखिका ने किससे की है? ठाकुर जी के कपाट से। ठाकुर जी के कपाट से इसकी तुलना की है। हिमालय के अन्य पर्यायवाची शब्द क्या क्या हैं लिखिए। हिमालय के अन्य पर्यायवाची शब्द हैं हिमगिरी, हिमाचल, गिरिराज, पर्वतराज, नगपति, हिमपति, नगराज, हिमाद्री, नगेश आदि। हिमालय के सभी ये पर्यायवाची शब्द हैं। आगे देखें बच्चों, गतिविधि। प्रस्तुत पाठ में हिमालय पर्वत श्रृंखला का जिक्र किया गया है। इस तरह भारतवर्ष के पांच अन्य पर्वत श्रृंखलाओं के नाम की सूची तैयार कीजिए और वह किस राज्य में ये भी बताइए। ये आप कर सकते हो गूगल की सहायता से, गूगल में आराम से मिल जाएगा। गतिविधि आगे देखिए, आपने कई नदियां देखी होंगी। यमुना नदी के विषय में जानकारी इकट्ठा कर लिखें और अन्य छात्रों के साथ भी उसे साझा करें। आप जानते हैं जो यमुना नदी है दिल्ली से आगरा से होती हुई निकलती है, तो इसके बारे में आप बहुत कुछ लिख सकते हैं। इसको किस तरह से इस समय रखा हुआ है, कंडीशन इसकी क्या है, सब बता सकते हैं। तो बच्चों इस प्रकार ये हमारी पूरी वर्कशीट कंप्लीट होती है हिंदी की। आप इसके साथ जुड़े रहिए, इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।